ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय विष्णुदेव, जय श्री कृष्णा। दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ 2020 में अनंत चतुर्दशी कब मनाया जाएगा, अनंत चतुर्दशी के पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, अनंत चतुर्दशी व्रत के नियम क्या है और पूजा विधि क्या रहेगा। इस वीडियो में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने जा रही हूँ, तो इसके लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहे और संपूर्ण वीडियो का लाभ उठावे। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, प्रतिक्रिया में जय विष्णुदेव या जय श्री कृष्णा अवश्य लिखें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अनंत चतुर्दशी 1 सितंबर 2020 को मनाया जाएगा। हमारे हिंदू धर्म में अनंत चतुर्दशी का बड़ा ही महत्व है। इसे अनंत चौदस के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा की जाती है। अनंत चतुर्दशी भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन व्रत रखने और अनंत सूत्र को बांधने से जीवन की सभी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाती है। इस दिन कई जगहों पर धार्मिक झांकियां भी निकाली जाती है। अनंत चतुर्दशी पर भगवान विष्णु, यमुना नदी और शेषनाग जी की पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार अनंत चतुर्दशी का व्रत मनुष्य को जीवन के सभी कष्टों से बाहर निकालता है, लेकिन अनंत चतुर्दशी व्रत के नियम का पालन किए बिना आप इसे पूर्ण नहीं कर सकते हैं और ना ही इसके शुभ फलों की प्राप्ति कर सकते हैं। अनंत चतुर्दशी का व्रत करने से पहले आपको इस व्रत के नियम अवश्य जान लेने चाहिए। साथ ही साथ पूजा विधि भी जानना चाहिए और शुभ समय क्या है, शुभ समय में ही पूजा करना उचित रहता है। तो आइए जानते हैं अनंत चतुर्दशी के व्रत के नियम क्या है। अनंत चतुर्दशी व्रत करने वाले साधक को, जो भी यह व्रत कर रहे हैं, उन्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाना चाहिए और स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इस दिन भगवान विष्णु, माता यमुना और शेषनाग की पूजा की जाती है, इसलिए इनकी पूजा अवश्य इस दिन करें। अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु के साथ कलश के रूप में माता यमुना और दुर्वा के रूप में शेषनाग की पूजा की जाती है। इस दिन अनंत सूत्र भी धारण किया जाता है, इसलिए पूजा के समय 14 गांठ वाला अनंत धागा भगवान विष्णु के चरण में अवश्य रखें। इसके बाद ही इसे धारण करें। ध्यान रखें, अनंत चतुर्दशी के दिन आपको अनंत चतुर्दशी की कथा अवश्य सुननी चाहिए या फिर पढ़नी चाहिए। और कथा सुनने से पहले जब आप पूजा कर रहे हैं भगवान विष्णु को, तो उस समय ही आप अनंत धागा जो है वह भगवान विष्णु के चरणों में अर्पित करेंगे और पूजा के बाद प्रसाद स्वरूप आप उसे लेकर अपने हाथों में बांध लेंगे।
यदि आपने अनंत चतुर्दशी का व्रत किया है तो आपको इस दिन झूठ कभी भी नहीं बोलना चाहिए, भूल कर भी झूठ ना बोले, किसी की निंदा ना करें। अगर आपने अनंत चतुर्दशी का व्रत किया है तो आपको अनंत धागे को साल भर अवश्य बांधकर रखना चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो कम से कम चौदह दिन तक जरूर बांधे रखें। अनंत चतुर्दशी के दिन यदि आपने व्रत किया है तो आपको इस दिन नमक का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। आपको इस दिन मीठा ही भोजन करना चाहिए। इस दिन आपको सिर्फ एक ही समय भोजन करना चाहिए, क्योंकि अनंत चतुर्दशी के व्रत में केवल पारण के समय ही भोजन किया जाता है। अनंत चतुर्दशी के दिन आपको निर्धन व्यक्ति को और ब्राह्मण को भोजन करा के अपने सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा अवश्य देना चाहिए। अब आइए जानते हैं पूजा विधि क्या रहेगा। तो इस दिन सुबह सुबह स्नान आदि करके साफ सुथरे शुद्ध वस्त्र पहन लें। उसके बाद भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लें और पूजा स्थल पर कलश की स्थापना करें। कलश पर कुश से बने हुए अनंत की स्थापना करें। आप अगर चाहे तो भगवान विष्णु की प्रतिमा भी लगा सकते हैं। अब एक डोरी या धागे में कुमकुम, केसर और हल्दी से रंग कर अनंत सूत्र बना ले, जिसमें चौदह गांठें लगाएं। इस सूत्र को भगवान विष्णु को अर्पित करें। अब भगवान विष्णु और अनंत सूत्र की षोडशोपचार से पूजा करें और पूजा करने के बाद आप कथा अवश्य सुने। पूजन समाप्त होने के बाद पूजन समाप्त होने के बाद भगवान विष्णु को प्रणाम करके दंडवत प्रणाम करें। उसके बाद आप धागे को प्रसाद स्वरूप लेकर अपने बाजू में बांध लें। ध्यान रहे, अनंत सूत्र पुरुष अपने दाएं हाथ में और महिलाएं अपने बाएं हाथ में बांधती हैं। ऐसा करने के बाद ब्राह्मणों को भोजन अवश्य कराएं और सब परिवार प्रसाद ग्रहण करें। अब आइए जानते हैं पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो पूजा का शुभ समय रहेगा एक सितंबर 2020 को सुबह के पांच बज के उनसठ मिनट से नौ बज के इकतालीस मिनट तक। इस अवधि में आप पूजन कर सकते हैं। तो दोस्तों, पूरा विश्वास है आज का आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, प्रतिक्रिया में जय विष्णुदेव अवश्य लिखे। तो मिलते हैं इसी तरह के अन्य वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए Dharma Shiksha. धन्यवाद, जय माता दी।